ओके, तो ये वीडियो शूट हो रही है 4K 60 FPS के अंदर इसके फ्रंट कैमरा से। तो ये हमारे पास आ चुका है infinix का एक प्रीमियम कैटेगरी का स्मार्टफोन जिसका नाम है infinix zero forty five G smartphone, क्योंकि इस स्मार्टफोन के फ्रंट एंड बैक साइड से 4K 60 FPS में वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो। साथ में इस स्मार्टफोन में गोप्रो के साथ भी पार्टनरशिप की गई है, प्रो वीडियो स्टेबलाइजेशन मोड वाला फीचर भी देखने को मिल जाता है। कैमरा के लिए फोन तो जाना जाता ही है, साथ में इस स्मार्टफोन में परफॉर्मेंस पर भी काफ़ी ज़्यादा ध्यान दिया गया है। तो ओवरऑल स्मार्टफोन काफ़ी अच्छा लग रहा है। आफ्टर बैंक डिस्काउंट के बाद ये स्मार्टफोन आपको 25,000 का देखने मिलेगा। लेकिन ये स्मार्टफोन आपको परचेज करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, सारे डाउट क्लियर करता हूँ इस वीडियो के अंदर। सबसे पहले एक बार डब्बा ओपन करते हैं जिसको हमने रीपैक कर दिया था। तो लेट्स तो जैसे ही हम ओपन करेंगे, रखा हुआ हमारा स्मार्टफोन, इसके ऊपर बाद में आते हैं। और बॉक्स में आपको देखने मिलता है एक प्रीमियम क्वालिटी का बैक कवर जो कि वायरलेस चार्जिंग वाला है। बता दूं ये फोन 20 वोल्ट की वायरलेस चार्जिंग को सपोर्ट भी करता है। और यहाँ पे आपको देखने मिलता है एक 45 वोल्ट की चार्जिंग, इससे अपने फोन को चार्ज लगाओगे 65 मिनट से लेके 70 75 मिनट के अराउंड आपका फोन फुल्ली चार्ज हो जाएगा। और यहाँ पे बॉक्स में आपको देखने मिलता है type A to type C वाली केबल। और अच्छी बात यह है कि infinix वालों ने यहाँ पे कर्व वाला यहाँ पे tempered glass out of the box दिया है, अलग से बाय करने की जरूरत नहीं है। इनको रखते हैं हम साइड में। ये रहा वो हमारा infinix zero 40 स्मार्टफोन जो कि दिखने में काफी प्रीमियम लगता है। ऐसे हाथ में पकड़ते हो तो ऐसा लगता है काफी सॉलिड फोन आपने हाथ में पकड़ रखा है। स्मार्टफोन का वेट की बात करूँ तो 190 ग्राम के साथ आता है और स्मार्टफोन मेटी फिनिशिंग के साथ आता है, जिसकी वजह से हाथों को कोई स्मजेस वगैरह नहीं पड़ते और साइडों का जैसे राउंड है हाथों में परफेक्टली तरीके से फिट होते हैं। फोन की थिकनेस की बात करूँ तो 7.9 mm की थिकनेस देखने को मिलती है। और इसका जो कैमरा मॉड्यूल है वो दिखने के अंदर काफी प्रीमियम लग रहा है। और उसका जो बैक पैनल है आपको प्योर ग्लास का देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे आपको चार्जिंग के लिए टाइप सी का पोर्ट देखने को मिल जाता है और बॉटम साइड में माइक देखने को मिलता है और टॉप साइड में नॉइस कैंसिलिंग वाला माइक भी देखने को मिलता है। और मैंने कई बार कॉल लगा के चेक कर लिया, कॉल क्वालिटी क्लियर आपको देखने को मिलती है। और साथ ही में इस फोन के अंदर आईआर ब्लास्टर भी देखने को मिल जाता है। अपने एसी को रिमोट से यूज करना चाहते हो, टीवी को यूज करना चाहते हो तो वो भी आप कर सकते हो। और यहाँ पे सिम स्लॉट की बात करूँ तो ड्यूल सिम का सपोर्ट देखने मिलता है, दो ही सिम यूज कर सकते हो। वैसे इसका बेस वेरिएंट 256 जीबी से स्टार्ट होता है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और साथ में मैंने इस फोन को बैंड करके भी देखा, कोई भी फ्लेक्स नहीं देखने को मिलता और बैक पैनल एंड बैटरी में कोई भी गैप नहीं देखने को मिलता। तो बिल्ड क्वालिटी डेफिनेटली इस फोन की काफी सॉलिड है। इस फोन में 3.5 का ऑडियो जैक नहीं है, लेकिन आप अलग से कन्वर्टर बाय करके वायर वाले ईयरफोन यूज कर सकते हो, उसके अंदर ईयरफोन वर्क करता है, मैंने यूज करके भी देखा था। और साथ में साउंड के लिए इस फोन में डुअल स्पीकर देखने को मिलता है, टॉप वाला स्पीकर लगा के दिया गया, वो भी जेबीएल वाले आपको देखने को मिल जाते हैं। अब यहाँ पे एक बार साउंड क्वालिटी आपको चेक कराता हूँ इस फोन की।
ਲਿਆ ਕੁੜੀ ਨੇ ਦਿਲ ਸਾਡਾ, ਹਾਲੇ ਵਜਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਇਰਾਦਾ। ਯਾਰ ਨੇ ਹੈ ਦਿਖਦਾ ਪਰਾਂਦਾ ਨਹੀਂ ਉਹ ਦੇਖਦਾ ਪਰਾਡਾ। ਫਿਕਰੇ ਤੋਂ ਲੱਗਦੀ ਲਟੀਨੋ।
तो फुल वॉल्यूम पे कोई भी सॉन्ग प्ले करते हो साउंड आपको लाउड देखने को मिलती है, बेस भी आपको सही देखने को मिल जाता है। और अच्छी बात यह है ना कि स्मार्टफोन की जो हैप्टिक है वो प्रीमियम क्वालिटी की देखने को मिल जाती है। इसकी हैप्टिक इंटेंसिटी को कम ज़्यादा कर सकते हो, जैसे टाइपिंग करोगे तो यहाँ पर थोड़ा टक टक वाला आपको यहाँ पे फील मिलेगा। तो हैप्टिक को भी लेकर इस फोन में कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं किया गया। और नेक्स्ट इस फोन के अंदर आपको काफी सारे एआई के फीचर भी देखने को मिल जाते हैं। कोई भी टेक्स्ट का प्रॉम्प्ट डाल के यहाँ पे एआई के थ्रू इमेज जनरेट कर सकते हो। साथ ही के अंदर जो आपकी फोटो है वो एआई कैरेक्टर के अंदर यहाँ पे जनरेट कर सकते हो। काफी अमेजिंग रिजल्ट देखने को मिल जाते हैं, इसका यूज करके देखना।
और यहाँ पे जैसे कि कोई मेल आया हुआ है, जैसे कि इस ग्राफ में प्रेस एंड होल्ड करता तो आस्क एआई का फीचर भी देखने को मिल जाता है। सारे कुछ यहाँ पे चीजें समराइज करके आपको दे देगा। और साथ ही में इस फोन के अंदर एआई इरेज वाला फीचर भी देखने को मिलता है। किसी ऑब्जेक्ट को रिमूव करना चाहते हो तो इजीली रिमूव कर सकते हो, लेकिन वो वाला नहीं है, मतलब ये मतलब ऑफलाइन भी वर्क करता है, क्लाउड बेस वाला आपको नहीं देखने को मिलता। और साथ ही में स्मार्टफोन की डिस्प्ले एक्सपीरियंस की बात को तो इस फोन में 6.78 इंच के एक फुल एच डी एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाती है और एक कर्व डिस्प्ले है, चलाने में थोड़ा सा प्रीमियम फील होती है। डिस्प्ले को फ्रंट साइड से देखो बेजल्स वगैरह आपको काफी कम देखने को मिल जाते हैं। और अच्छी बात यह है ना, काफी सारी कंपनी यहाँ पे 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट वाले डिस्प्ले दे रहे हैं, लेकिन इसमें आपको 144 हर्ट्ज की डिस्प्ले देखने को मिलती है जो काफी स्मूथली तरीके से वर्क करती है। हाँ, बट 144 हर्ट्ज सभी एप्लीकेशन पे वर्क नहीं करता, किसी किसी एप्लीकेशन पे वर्क करता है, किसी किसी पे नहीं वर्क करता। लेकिन हाँ, किसी पे नहीं वर्क करेगा तो 120 हर्ट्ज पे स्विच होएगा, 60 हर्ट्ज या 90 हर्ट्ज पे स्विच नहीं होगा, जो कि मुझे काफी सही चीज लगी। वाइड एंगल का सपोर्ट भी देखने को मिल जाएगा, Netflix, Amazon Prime full HD में स्ट्रीम कर सकते हो। और साथ में यूट्यूब पे 4K HDR के अंदर भी आपको कंटेंट वॉच करवाने की एक कैपेबिलिटी रखता है। और साथ में इस फोन में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट देखने को मिलता है। जितना मैंने टेस्ट किया काफी फास्ट है, बिना टेम्पर्ड ग्लास के मैं भी चेक कर रहा हूँ तो काफी फास्ट ये फील हो रहा है। तो साथ में स्मार्टफोन को मैंने दोपहर के टाइम सनलाइट में भी यूज करके देखा, डिस्प्ले काफी विजिबल आपको देखने को मिलती है। 1300 नीट्स की आपको पीक ब्राइटनेस देखने को मिलती है, तो हाथ रखने की आपको कोई जरूरत नहीं है। विजिबिलिटी को लेकर इस फोन में कोई प्रॉब्लम नहीं है। और मैंने इस फोन के अंदर दो तीन वेब सीरीज भी वॉच की, मूवी वॉच की थी, पूरी नहीं वॉच की थी। हाँ, बट कलर काफ़ी अच्छे निकाल के दे रहा था, सैचुरेशन लो, कलर लो, इवन डिटेल भी आप देख सकते हो। और इसकी डिस्प्ले वैसी है, आंखों में पानी नहीं आएगा ज़्यादातर आप स्पेंड करते हो तो। और मैं बात करूँ स्मार्टफोन की कनेक्टिविटी की, तो वाईफाई सिक्स ई का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, ब्लूटूथ वर्जन 5.3 देखने को मिल जाता है। और अच्छी बात है कि इस फोन में एनएफसी का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। बहुत कम ब्रांड होते हैं जो कि एनएफसी का सपोर्ट देते हैं, तो इस फोन में एनएफसी का सपोर्ट भी देखने को मिलता है। आईपी रेटिंग की बात करूँ तो आईपी फिफ्टी फोर की रेटिंग देखने को मिल जाती है। थोड़े बहुत पानी के छींटे आ रहे हैं, पसीने वगैरह आ रहे हैं, तो उसको ये फोन डेफिनेटली सह लेगा। बट जो स्मार्टफोन की 5G बैंड है वहां पे भी कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं किया infinix वालों ने। 14 5G के बैंड आपको देखने को मिल जाते हैं। जी हाँ, काफी सारे ब्रांड यहाँ पे 8 9 5G के बैंड देते हैं। इसे स्पीड का कोई फर्क नहीं पड़ता, बट हाँ अगर ज्यादा 5G बैंड है तो अगर आप बेसमेंट वाले इलाकों में भी रहते हो ना तो स्मार्टफोन के नेटवर्क आपको स्ट्रॉन्ग देखने को मिलेंगे बाकी फोनों से। जी हाँ, और नेक्स्ट स्मार्टफोन की परफॉर्मेंस एंड कैमरा की बात करने से पहले बता दूं, ये फोन कंटेंट क्रिएशन के लिए भी काफी सही है, क्योंकि काइन मास्टर के अंदर ये 4K के अंदर वीडियो एडिट करवा के दे सकता है विदाउट कोई लैग एंड जिटर के। जी हाँ, तो कंटेंट क्रिएशन के लिए काफी फोन सही है, क्योंकि स्मार्टफोन का कैमरा भी काफी तगड़ा है ना, उस पर आते हैं। और साथ में स्मार्टफोन प्रॉक्सिमिटी सेंसर की बात करूं तो वो मोशन बेस्ड प्रॉक्सिमिटी सेंसर देखने को मिल जाता है। और स्मार्टफोन की मल्टी टच की बात करूं तो वो मैंने चेक किया, 10 की 10 उंगलियों को सपोर्ट करता है, तो मल्टी टच को लेकर भी कोई दिक्कत नहीं है। अब हम बात करते हैं स्मार्टफोन की परफॉर्मेंस की, तो इस फोन में आपको देखने मिलता है मीडियाटेक का 8200 वाला अल्टीमेट प्रोसेसर, जो कि 4 नैनोमीटर के आर्किटेक्चर पे बेस है। स्मार्टफोन का जो मैंने अंतुतु स्कोर चेक किया वो 9 लाख के अप्रोक्स यहाँ पे अंतुतु स्कोर निकल गया। Single core multi core score भी काफी सही देखने को मिलते हैं। इवन यहाँ पे स्टोरेज स्पीड स्कोर भी देख सकते हो, ये भी काफी एक्सीलेंट देखने को मिलते हैं, क्योंकि इस फोन के अंदर यूएफएस 2.2 की स्टोरेज नहीं, यूएफएस 3.1 की स्टोरेज टाइप देखने को मिलती है और LPDDR5 5x की रैम टैप भी देखने को मिल जाती है, जिस वजह से किसी भी ऐप को ओपन करो, क्लोज करो, डे टू डे यूज के अंदर कोई भी लैग एंड जिटर यहाँ पे फील नहीं होता। जी हाँ, और स्मार्टफोन की बीच में ग्राफिक सेटिंग की बात को तो वहाँ पे स्मूथ प्लस एक्सट्रीम का ऑप्शन देखने को मिलता है, 90 एफपीएस का ऑप्शन नहीं देखने को मिलता। और एचडीआर के अंदर भी एक्सट्रीम का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और बीजीएमआई की जो ऑडियो ग्राफिक सेटिंग है वो भी अल्ट्रा तक सपोर्ट करता है और जायरो में कोई डिले नहीं देखने को मिलता है, मैंने गेम खेल के देखा। और कांस्टेंट यहाँ पे आपको एफपीएस निकाल के दे देगा 50 से लेके 60 एफपीएस के आसपास। नेक्स्ट स्मार्टफोन की हीटिंग की बात को तो गेम वगैरह खेलोगे ना, आधे एक घंटे खेल के चेक करोगे तो फोन थोड़ा सा आपको हीट महसूस होगा। बैक में ग्लास यूज किया गया ना, थोड़ा सा ज्यादा महसूस होता है। हाँ, बट प्रैक्टिकल लाइफ में मैंने चेक करके देखा तो ओवर हीट कंडीशन में ये फोन नहीं जाता। सीपीयू थ्रोटल रिजल्ट भी इस फोन का आप देख सकते हो। और इस फोन की सॉफ्टवेयर की बात की जाए तो ऑक्सीजन ओएस 14.5 आपको देखने को मिलता है, एंड्रॉइड 14 के साथ आता है। कोई भी एड एंड फालतू को ब्लोटवेयर इस फोन में आपको नहीं देखने को मिलता, ये अच्छी बात है। और अच्छी बात यह भी है कि तीन साल तक आपको एंड्रॉइड अपडेट मिलेंगे इस फोन के अंदर। जी हाँ, और सॉफ्टवेयर के अंदर फीचर तो है ही इस फोन के अंदर काफ़ी सारे, खुद का डायलर भी देखने को मिल जाता है, विदाउट अनाउंसमेंट आप कॉल रिकॉर्डिंग भी कर सकते हो। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं स्मार्टफोन कैमरा की, जिसके लिए इसको फोन को काफी ज़्यादा टीज किया जा रहा है। 108 मेगापिक्सल का आपको देखने मिलता है इस फोन के अंदर प्राइम लेंस, आईसोसेल HM6 का सेंसर देखने को मिलता है और सेकंड लेंस भी आपको 50 मेगापिक्सल का देखने को मिलता है। थर्ड लेंस आपको दो मेगापिक्सल का देखने को मिलता है और जो फ्रंट कैमरा वहां पे भी 50 मेगापिक्सल का सेंसर का यूज किया गया आईसोसेल वाला, जिससे आप ना फ्रंट एंड बैक साइड से दोनों साइड से आप 4K 60 FPS में वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो। कैमरा में ब्लॉग मोड वाला फीचर भी देखने को मिलता है, स्काई के कलर्स को चेंज कर सकते हो लाइव, और गोप्रो वाला एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है। पता है गोप्रो वाला के साथ पार्टनरशिप की गई है, तो आपके पास गोप्रो कैमरा पड़ा है तो उसके साथ कनेक्ट बना करके इसको एक्सेस वगैरह कर सकते हो। जी हाँ, और ये रहे स्मार्टफोन के कुछ लो लाइट के सैंपल पोर्ट्रेट मोड के अंदर लिए, काफी अच्छा परफॉर्म कर रहा है, नॉइस भी कम देखने को मिल रही है और काफी शार्प यहाँ पे इमेज इसने क्लिक करके दिया है। लो लाइट की मैं बात कर रहा हूँ, लो लाइट का इस फोन को किंग बोल सकता हूँ इस प्राइस पॉइंट पे। मैंने वी फोर्टी भी यूज किया है, शायद तक उससे अच्छा परफॉर्म कर रहा है, अभी तो मैंने सेल कर दिया। और इसके बैक कैमरा के सैंपल भी देखोगे ना, काफ़ी ब्राइट फोटो क्लिक करता है और ब्राइट फोटो क्लिक होने के बाद नॉइस भी आपको काफ़ी कम देखने को मिलती है और डिटेल भी फोटो के अंदर आपको देखने को मिल जाता है। ढंग से इस फोन को कैमरा का यूज करोगे ना तो स्मार्टफोन का कैमरा काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव नजर आएगा। जी हाँ, लो लाइट के अंदर तो लो लाइट के अंदर तो अच्छा परफॉर्म करता ही है और डे लाइट के अंदर भी देखोगे लाइट कंट्रोल काफ़ी सही करता है। स्काई के जो कलर को है वाइट वाइट नहीं करता, बिल्कुल जैसा दिखता है वैसे ही करता है। और डायरेक्ट मैंने सनलाइट की फोटो ली है। हाँ, बट मैंने देखा है ये फोन ना किसी किसी फोटो के अंदर कलर को थोड़ा सा ज़्यादा बूस्ट करता है, सभी फोटो के अंदर नहीं करता है, क्योंकि इसके अंदर एआई का यूज किया गया है। इसको लगता है जहाँ पे कलर बूस्ट की जरूरत है वहाँ पे कलर को बूस्ट करता है। यहाँ पे स्टोन की फोटो को देखोगे ना, इतना ज़्यादा ये वाइब्रेंट है नहीं जितना ज़्यादा दिखा रहा है। हाँ, बट फोटो अच्छी लग रही है, देख सकते हैं। जहाँ पे इसको लगता है कलर बूस्ट करना चाहिए वहाँ पे कलर बूस्ट भी ये डेफिनेटली करता है, जो कि अच्छे रिजल्ट यहाँ पे निकाल के दे रहा है।
अब ये वीडियो शूट हो रही है इसके बैक कैमरा से और इसकी स्टेबलाइजेशन आपको चेक कराता हूँ, कितनी मस्त आपको देखने को मिलती है। मैं जोर से भागूंगा फुल और इसकी स्टेबलाइजेशन देखना।
देख सकते हैं आप। और वीडियो भी देखते हैं, काफ़ी अच्छी रिकॉर्ड कर रहा है ये। और स्टेबलाइजेशन इस और स्टेबलाइजेशन।
ये था infinix zero forty five G smartphone. अगर आपको कैमरा फ़ोन के साथ परफॉर्मेंस वाला फ़ोन ढूंढ रहे हो ना, तो डेफिनेटली इस फोन को आप चेकआउट कर सकते हो, क्योंकि कैमरा पे तो बहुत ज़्यादा ध्यान दिया गया है, साथ में परफॉर्मेंस भी आपको काफ़ी सही देखने को मिल जाती है इस प्राइस पॉइंट पे। जी हाँ, तो डेफिनेटली इस फोन को आप चेकआउट कर सकते हो। I hope आज वीडियो पसंद आई, पसंद है तो लाइक कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।